उत्तराखंट के पूर मुख्यमंत्री रमेष पोखरियाल निसंक जी मारे साथ है। रमेष जी चार राज्यों में प्रचंड बहुमत दिया। उत्तराखंट से आप आते हैं, उत्तराखंट को लीड कर चुके हैं। अब इसमें सरकार की गठन को लेकर चर्चाय चल रही है क्योंकि मुख्यमंत्री चुनाव हार चुके हैं तो चेहरे को लेकर क्या कुछ अभी बात्चीत चल रही है कि मुझे लगता है कि आमको देखे ना उत्रखन में कितने प्रचंड बहुमत मिला है हमने उस मिठ्थक को तोड़ा है जो लोग कहते थे एक बार कांग्रेस से तो यह समय बीजे पीए आएगी बीजे पीए तो फिर कांग्रेस आएगी हमारी पिस्वी बार भी हम प्रचंड प्रचंड बहुमत से आए और यह समय भी हमने उस मिठ्थक को तोड़ा दोबरा हमारे गवर्मेंट आई तो स्वेंटाली सीटों पर लोग जीता है और बहुत सारी सीटें ऐसी हैं जो 200-500 के एसाब से हम लोग हारे हैं का मतलब भारते जनता पार्टी ने वहां प्रचंड भामत लिया ही है साथ था में जनता का विश्वास भी जीता है नहां मुद्ध नेता के चैन परक्रियां होती है हमारे उत्रकंड में जो आ जंड र भारत के सुनद्री तो है राजनाद संग भारत के रक्षामन की बारतिय जनता PY राश्यवाधियश्य भी रहे हैं do मिनाक्षी लेखी जी तो हमारे वेडेश राजय मंत्री हैं वो जा रही है सहे प्रभारी के साथ तो विजा भी मस करेंगे तो कुख्रेल जी इतनी बात बता दीजिए कि जो मुख्यमंत्री का चेहरा होगा वो विधायकों में से होगा या दिल्ली से भी किसी को भेजा जा सकते हैं यह काम जब यह नेती तो क्योंकि नहीं आप उत्रक्रण की राज़ीती में बहुत आहम भूमिका निभाते हैं मैं इसलिए कह रहा हूँ कि परवेक्षक इसलिए बेजे जाते हैं कि वह विचार विमर्ष करें और विधायकों से पूछें कि वो किसको नेता चाहते हैं हड्यां जान अगर कोई ऐसी परिस्थety बंगती है जिसमें अगर केंध्र कहता है कि किसी वेक्ति को गिल्ली में हैं सामचे इनको भूम क्या दिजए चुकि आप खर करता है कि अडरित पार्टी और पटी का अपना आनुशाशन है पार्टी जो आदेज देती है जो नर्ने देती है जो जिमेदारी देती है सब कोई निवाना होता है हमारे यहां इस तरीके का कोई ऐसा नहीं है जैसे कॉंग्रेस में फुटबॉल मैच होता है खबरों के पीछे की खबर को दिखाते हैं आपकी आवाज को मुद्दा बनाते हैं टाइम्सनाव नव भारत को यूट्यूब पर लाइव देखिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजे और हां बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा